Airforce की तैयारी करने वाले धुरंधरों, मैथ की सारी टेंशन खत्म, क्योंकि Balloon Maths World 3 आपकी प्रिपरेशन करा रहा है मैथ की लूसेंट की बुक से, वो भी बिल्कुल फ्री। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को भी बताइए। सीक्वेंस एंड सीरीज में एपी पढ़ने के बाद, साथ ही साथ जीपी पढ़ने के बाद, अब हम लोग पहुंचे हैं एचपी पे, मतलब कि हरात्मक श्रेणी। तो आज हम आपको बताने वाले हैं हरात्मक श्रेणी का कॉन्सेप्ट, कि हरात्मक श्रेणी आखिर होता क्या है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हार्मोनिक प्रोग्रेशन जो एचपी के नाम से फेमस है, आखिर वो होता क्या है? वो होता क्या है, अगर आप एक समांतर श्रेणी लेते हैं, कोई भी समांतर श्रेणी, समांतर श्रेणी आपने ले लिया 2 5 8, बार बार 3 बढ़ रहा है 11, या आपने ले लिया समांतर श्रेणी। अब आप अगर इसके पदों को व्युत्क्रम कर देंगे, उल्टा कर देंगे, one by two, one by five, one by eight, one by eleven, तो फिर आपको अब समांतर श्रेणी नहीं मिलेगा। अगर समांतर श्रेणी के पदों को व्युत्क्रम कर दिया जाए, रेसिप्रोकल कर दिया जाए, उल्टा कर दिया जाए, तब समांतर श्रेणी नहीं मिलती है। तो संख्याओं की जो ये नई श्रेणी आपको प्राप्त होगी उसे हम हरात्मक श्रेणी कहते हैं। यानी कि हरात्मक श्रेणी की परिभाषा क्या हो गई, समांतर श्रेणी के पदों को व्युत्क्रम करने पर जो संख्याओं की श्रेणी मिलती है उसे हरात्मक श्रेणी कहते हैं। तो ये हो गई हरात्मक श्रेणी की परिभाषा। समांतर श्रेणी के पदों को व्युत्क्रम करने पर जो संख्याओं की श्रेणी प्राप्त होती है उसे हरात्मक श्रेणी कहते हैं। ये हो गई हरात्मक श्रेणी की परिभाषा। अब देखिए, हरात्मक श्रेणी में कोई आपको पद ज्ञात करना है तो उसके लिए किसी फार्मूले की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप पहले क्या करेंगे, उन पदों को उल्टा कर देंगे। अगर आपको कोई हरात्मक श्रेणी देगा तो आप पदों को उल्टा कर देंगे तो वो समांतर श्रेणी बन जाएगा। और जब समांतर श्रेणी बन जाएगा तो समांतर श्रेणी के पदों वाले फार्मूले से उसका पद निकाल लेंगे जो पूछा रहेगा। सातवां पद पूछा है, पंद्रहवां पद पूछा है, तो समांतर श्रेणी से उसको निकाल लेंगे और वापस उल्टा कर देंगे तो हरात्मक श्रेणी बन जाएगा। इसलिए हरात्मक श्रेणी के सारे क्वेश्चन समांतर श्रेणी वाले फार्मूले से लग जाएंगे। बस आपको ये याद करना पड़ेगा कि दो राशियों ए तथा बी का हरात्मक माध्य होता है two A B upon A plus B. यानी कि अगर हम आपको दो संख्याएँ दे दें, मान लीजिए एक ए है और एक बी है, और उनका हरात्मक माध्य पूछें, तो यानी एक ऐसा चीज इनके बीच में रखना होगा कि हरात्मक श्रेणी मिल जाए। हरात्मक माध्य का मतलब जो हरात्मक श्रेणी दे। तो आप क्या करेंगे, दो गुणे पहला गुणे दूसरा और बटे पहला प्लस दूसरा, ये हो जाएगा दो संख्याओं का हरात्मक माध्य। अब आप याद कीजिए कि समांतर माध्य क्या बताया गया था दो संख्याओं का, ए और बी दो संख्याएँ अगर हैं तो इनका जो हरात्मक माध्य है, समांतर माध्य पहले देख लीजिए, समांतर माध्य आपको बताया गया था A plus B by two, दोनों को जोड़कर दो से भाग, और गुणोत्तर माध्य आपको बताया गया था रूट में ए बी, यानी दोनों का गुणा करके वर्गमूल। और अब हरात्मक माध्य बताया गया है वो होता है two A B upon A plus B. अब अगर समांतर माध्य को हम ए से, गुणोत्तर माध्य को जी से और हरात्मक माध्य को एस से प्रदर्शित करें तो देखिए क्या हम कर सकते हैं। यहाँ पर h बराबर h बराबर two A B upon A plus B लेकर h बराबर ए बी की जगह हम लिख सकते हैं, अगर इधर से वर्गमूल हटेगा तो इधर का वर्ग हो जाएगा, यानी जी स्क्वायर, और A plus B, A plus B की जगह हम रख सकते हैं टू को अगर इधर भेज दें तो टू ए, टू से टू हो गया कैंसिल, तो जी स्क्वायर बराबर हो गया एच इंटू ए, यानी कि गुणोत्तर माध्य का जो वर्ग है, गुणोत्तर माध्य का वर्ग वो हरात्मक माध्य और समांतर माध्य के गुणनफल के बराबर होता है। तो ये पहले इतना पॉइंट आपको नोट कर लेना है। देखिए सबसे पहले आप नोट कर लीजिए हरात्मक श्रेणी कहते किसको हैं, और हरात्मक श्रेणी जब नोट हो जाए तब आप दूसरा पॉइंट नोट कर लीजिएगा कि ए और बी का हरात्मक माध्य क्या होता है। फिर तीसरा पॉइंट आप नोट कर लीजिएगा कि अगर दो संख्याओं का समांतर माध्य हो ए और हरात्मक माध्य हो एच और गुणोत्तर माध्य हो जी, तो समांतर माध्य और गुणोत्तर माध्य, समांतर माध्य और हरात्मक माध्य का गुणनफल गुणोत्तर माध्य के वर्ग के बराबर होता है। ठीक, तीन पॉइंट हो गए। अब फोर्थ पॉइंट, फोर्थ पॉइंट बता देखिए, फोर्थ पॉइंट क्या है। अगर दो धनात्मक संख्याएं हैं, ए और बी दो धनात्मक संख्याएं हैं, तो जो इनका समांतर माध्य होगा वो बड़ा होगा गुणोत्तर माध्य से, और जो गुणोत्तर माध्य है वो बड़ा होगा हरात्मक माध्य से। यानी तीन संख्याओं का अगर आप समांतर माध्य गुणोत्तर, दो संख्याओं का, दो संख्याओं का जो कि धनात्मक संख्या है, अगर समांतर माध्य निकालें, गुणोत्तर माध्य निकालें और हरात्मक माध्य निकालें तो सबसे बड़ा आएगा समांतर माध्य और सबसे छोटा आएगा हरात्मक माध्य हमेशा। जब जब आप दो धनात्मक संख्याएं लेंगे तो ऐसा होगा। और गुणोत्तर माध्य समांतर माध्य से छोटा होगा लेकिन हरात्मक माध्य से बड़ा होगा। सबसे बड़ा क्या आएगा? समांतर माध्य। दो संख्याओं के लिए समांतर माध्य बाकी दोनों से हमेशा बड़ा होता है। यही चार पॉइंट आपको पढ़ना है हरात्मक श्रेणी में। इसके बाद इसी चैप्टर में आपको जानना है विविध श्रेणियां, विविध श्रेणियां, विविध श्रेणियों का भी फार्मूला आपको पढ़ना है और इस पर आधारित क्वेश्चन इस वाले एक्सरसाइज में दिया होगा। तो विविध श्रेणियां, अब इसमें क्या पढ़ना है देखिए, तो इसको हम कर दे रहे हैं विविध श्रेणियों का पॉइंट वन। अगर आपको one plus one plus one ऐसे लिखना है। तो आप इसको लिख सकते हैं सिग्मा वन और इसका मान होगा एन। सिग्मा वन का मतलब है कि आप वन को एन बार जोड़ रहे हैं, तो जब वन को दस बार जोड़ेंगे तो दस आएगा, आठ बार जोड़ेंगे तो आठ आएगा, और एन बार जोड़ेंगे तो एन आएगा। दूसरा फार्मूला, अगर आप one plus two plus three plus four ऐसे करते करते एन तक जोड़ेंगे, एक से लगा एन तक अगर जोड़ेंगे तो शॉर्टकट में इसको प्रदर्शित कर सकते हैं सिग्मा एन से। सिग्मा एन का मतलब होगा वन से एन तक जोड़ना है, और इसका फार्मूला याद करना पड़ेगा N N plus one by two. यानी अगर आपको एक से दस तक जोड़ना है तो दस गुणे ग्यारह, दस में एक जोड़ देंगे ग्यारह बटे दो, दस गुणे ग्यारह बटे दो, कैलकुलेशन कर लीजिए पचपन आएगा। यानी एक से दस तक आप लिख के जोड़ेंगे तो कितना मिलेगा, पचपन। तीसरा पॉइंट है एक का वर्ग, दो का वर्ग, तीन का वर्ग, अगर ऐसे करते करते जोड़ना है आपको एन के वर्ग तक, दस के वर्ग तक, पंद्रह के वर्ग तक, अठारह के वर्ग तक, तो इसको आप शॉर्टकट में प्रदर्शित कर सकते हैं sigma N square. Sigma N square का मतलब होगा एक का वर्ग, दो का वर्ग, तीन का वर्ग से लगाए एन के वर्ग तक जोड़ना है। सिग्मा या समेशन का मतलब होता है जोड़ना, और इसके लिए फार्मूला याद करना पड़ेगा N N plus one, two N plus one by six, by six. ठीक, ये तीसरा फार्मूला है। और चौथा फार्मूला आपको लर्न करना है वन का क्यूब प्लस टू का क्यूब प्लस थ्री का क्यूब, ऐसे करते करते अगर आपको एन के क्यूब तक जोड़ना हो तो इसे हम लोग प्रदर्शित करेंगे शॉर्टकट में sigma N cube. Sigma N cube का मतलब होगा वन का क्यूब, टू का क्यूब, थ्री का क्यूब, ऐसे करते करते एन के क्यूब तक जोड़ना है। और इसका फार्मूला होता है N square N plus one का होल स्क्वायर बाई फोर।
अगर आपको एक का क्यूब, दो का क्यूब, तीन का क्यूब, ऐसे मान लीजिए दस के क्यूब तक जोड़ना है तो यहाँ पर आप एन की जगह दस रख दीजिए, आपको आंसर मिल जाएगा। पांचवी बात यह है कि मान लीजिए आपके पास किसी श्रेणी का एनवा पद है, मान लीजिए एनवा पद ये है, एनवा पद एन के रूप में दिया हुआ है और आपको निकालना है एन पदों का योगफल, यानी आपको निकालना है एस एन। तो जब आप इसका सिग्मा ले लेंगे, ये जो एनवा पद है उसका सिग्मा ले लेना है, तो जब सिग्मा ले लेंगे तो आपको एन पदों का योगफल पता चल जाएगा। जैसे अगर टी एन मान लीजिए यही है, तो इसका सिग्मा लेने का तरीका क्या होगा देख लीजिए। इसका सिग्मा टी एन यही है, यही है टी एन, तो इसका सिग्मा का मतलब सिग्मा एन स्क्वायर, फिर माइनस सिग्मा थ्री एन, फिर माइनस सिग्मा टेन। अब देखिए ये सिग्मा एन स्क्वायर ठीक है, ये जो अचर पद है तीन वो बाहर निकल आएगा और बचेगा सिग्मा एन, और ये दस बाहर निकल आएगा तो कुछ नहीं बचेगा तो सिग्मा वन। अब सिग्मा एन स्क्वायर का मान ऊपर लिखे थे n n plus one two n plus one by six, sigma n की जगह लिख देंगे n n plus one by two, और सिग्मा वन की जगह लिख देंगे एन। सिग्मा वन यहाँ हम लोगों ने क्या लिखा था वन। तो इस तरह से जब ये सब मान रख देंगे तो आपको एन पदों तक का योगफल मिल जाएगा। तो ये पूरा कर दे रहे हैं आपके सामने जो अभी लिखे हैं, तो इसको वीडियो रोक के आप जूम करके इसको नोट कर लीजिएगा। यही सब फार्मूले हैं। तो गुणोत्तर श्रेणी हर और समांतर श्रेणी पढ़ने के बाद हम लोग अब पढ़ेंगे जो एक्सरसाइज, उसमें कुछ क्वेश्चन हरात्मक श्रेणी के हैं और कुछ क्वेश्चन विविध श्रेणी के हैं। तो विविध श्रेणी के पांच फार्मूले याद करने हैं और हरात्मक श्रेणी के लिए चार फार्मूले याद करने हैं। तो ये फार्मूले आप करिए तैयार और अगली क्लास से हम लोग एक्सरसाइज के क्वेश्चन लगाएंगे। ओके।